वेडियो में आज हम पढ़ेंगे एक छोटा सा स्टोडी जिसका नाम है वेडिंग ऑफ दा माउस इट मिन्स की माउस की वेडिंग माउस की साधी तो इससे पहले मैं इस तरह के बहुत सारे वीडियो में अपलोड कर चुका हूँ अगर आप भी चाहते हैं कि आप चोटे-चोटे स्टोडी पढ़के हैं कि अपने जो रिडिंग स्किल को डेवलप करना चाहते हैं तो आप इस तरह के स्टोडी को प्रेफर कर सकते हैं इसमें भी बहुत टाइप्स के स्ट्रक्चर पाया जाते हैं जो बहुत से बच्चे हैं जीने समलना बहुत मुश्किल होता है तो मैं उन्हीं लोगों के लिए इस्पैसल यह वीडियो बना रहा हूँ तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं यह उमीद करूँगा कि आप इस वीडियो को लास्ट तक देखेंगे जैसे कि यहाँ पे दिया गया है कि सब्सक्राइब करना करना इट मिन्स की प्राथना करना ओके एज ही वह प्रेइंग कर रहा था एक क्या हुआ एक इगल केंबाई आया केंबाई इट मिन्स की मैं आपको बताता हूँ एक्चुली कम बाई एक फ्रेजल भर होता है इसका मतलब होता है कि नजदीक में आना और यहाँ पे स्टोडी में दिया गया है केंबाई इट मिन्स की यह इसका भीटू फॉम में यूज किया गया स्टोडी में केंबाई तो इसका मतलब होगा कि as he was praying, चुकि वो praying कर रहा था, an eagle came by, एक eagle उसके पास आया, and, or dropped, drop किया a mouse on his lap, एक mouse को उसके lap में, मतलब lap मतलब उसका गोद, ठीक है, तो क्या होता है कि जब वो परातना कर रहा है, तो एक eagle आया, और क्या करता है, एक mouse को उसके गोद में drop किया, the saint believed, ऐसा saint क्या होगा, ऐसा believed किया, the mouse to be unique, कि जो mouse है, वो कहा है, बहुत ही unique है, यह ऐसा क्यों मानता है, क्योंकि हम भी, अगर क्या होता है, sometime अगर हम, किसी, अगर example हम आपको दे, तो अगर हम God के सामने जाके, अगर हम God से कुछ wish, अगर हम डिमांड करते हैं, कि God आप मुझे मेरे wish को पूरा कीजिए, अगर कुछ ऐसा हो जाए, कि उनके हाथ का फूल या कहीं का भी, फूल आपके हाथ में आ जाए, तो आप उस फूल को थोड़ा सा unique मानेंगे, क्योंकि इस सैंट को भी पता नहीं है कि ये माउस मेरे हाथ में कहां से है, तो ये थोड़ा सा उसके लिए, जो माउस था, उनके लिए बहुत ही unique था, जैसे या आप एक बार और मैं बताता हूँ, तो सैंट ऐसा बलिब किया, ऐसा माना, जैसे वा उनके पास आया, मतलब जिस तरह से वा उसके पास आया था, जो माउस जिस वे में आया था, वो उसके लिए बहुत ही unique था, इसलिए उन्होंने प्रे किया, और changed कर दिया, मतलब माउस को किस में change कर दिया, माउस को into a pretty little girl एक छोटे से खुबसूरत लड़की में pretty means खुबसूरत and little means छोटे से girl में उसे change कर दिया, it means उसे एक लड़की बना दिया माउस को, ये सैंट ने ऐसा किया अब क्या बोलते हैं घर पे जाके अपने wife से, look my dear wife क्या बोलते हैं कि देखो मेरी प्रिये पत्नी, I have brought home this little one I have brought home this little one, मैं इस little one को, मतलब मैं इस little one को घर पे लाया हूँ, ये little one उस लड़की के लिए यूज किया गया स्टोडी में कि वो ये बताना चाहते हैं कि मैं इस लड़की को घर पे लाया हूँ, from today I'll say, she will be our daughter, ये हमारी daughter होगी, she will be our daughter it means कि ये में हमारी बेटी होगी he said, ऐसा उन्होंने घर पे जाके अपने wife से बोला the saint and his wife took care of the little child अब क्या होता है, जो saint है और उसकी wife है, took care of मतलब ख्याल रखा the little child मतलब little child को यहाँ पे आप देख पा रहे होगे, took care of इसका मतलब क्या होता है, मैं आपको बताता हूँ जैसा कि अभी मैंने एक combine का use बताया, उसी तरह मैं यहाँ पे, आपको took care of I mean, ये एक take care of होता है, take care of, इसका मतलब होता है ख्याल रखना, क्या करना, ख्याल लखना, ये एक phrasal verb होता है phrasal verb होता है इसका मतलब होता है, take care of का ख्याल लखना, और इसका भी टू को use यहाँ पे किया गया है took care of took care of, एक्चलि भी टू फर्म होता है और इसकी को इस टोड़ी में use किया गया है, ठीक है तो यहाँ पे आप देखिए, the saint and his wife took care of the little child जो saint है और उसकी जो wife है, उसने क्या किया little child का took care of, किया उसका ख्याल रखा when, c grew up जब वो बड़ी हो गई, यहाँ पे भी भी टू का यूज किया गया है, grow up grow up का मतलब मैं बताता हूँ आपको जैसे grow up, ओके, grow up में इस बता है बड़ा होना, जैसे हम क्या होते हैं, पहले बच्चे राता हैं, बार में grow up हो जाता है तो यह b1 form में है, और यह भी एक getting married, मतलब साधी करने के age तक, मतलब किस age तक हो गई, जब साधी करने के age होता है ना, तो उस age तक जब बड़ी हो गई, her parents, उसके parents जो थे, जो उनके मता पीता थे started, started इसमें शुरू कर दिया searching the right groom for her, मतलब जो उनके मता पीता थे, उन्हें शुरू कर दिया search करना, right groom for her उसके लिए एक सही दूला, groom में इसके होता है दूला for her, उसके लिए यहाँ पर started देख रहे हैं, इसे भी बताता हूँ इसका यूज क्या होता, started का मतलब जैसे started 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 का मतलब कोई चीज शुरू हो जाना, जैसे मैं अगर example के तौर पर बात करूँ जैसे हम लिखे, राम started crying it means राम रोने लगा, राम ऐसा करने लगा, राम ऐसा शुरू कर दिया तो मैं ऐसे बोलेंगे, राम स्टार्ट कराएंग, इसकी राम रोने लगा यहासे बोलेंगे, राम रोना' शुरू कर दिया इस तरह ही बोलेंगे and second example एट तो मैं बोलूँगा, he started playing cricket he started playing cricket मतलब वह cricket खेलना शुरू कर दिया यहासे बोलेंगे近 खेलना, खेलना शुरू कर दिया वहा your cricket खेलने लगा तो स्टार्टेट का हम ऐसे ही यूज करते हैं, ऐसे स्टोडी में दिया गया था, यहाँ पर आपको लीपली थोड़ा सा इसको हम एक्सप्लेइन करें, ठीक है, चलिए आगे देखते हैं स्टोडी में, यहाँ पर जैसे हुआ कि स्टार्टेट सरचिंग राइट ग्रूम फोर ले गया जो फी बेटी थी उसके father जो थे उपने बेटी कहा लगा शन गॉड्ड के पास ले गया यहां पर आप देखिए टूक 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 का जिसका मतलब क्या होता इससे भी बताता हूं टेक टू टेक टू का मतलब होता है किसी को कहीं पे ले जाना और इसका भर्टू टूक टू इट मिन्स की से कहीं ले गए यह भी टू फॉर्म है और यह भी वन फॉर्म है जैसे आप इस टोडी में अभी देखें यहाँ पे क्या लिखा था कि हर फादर मतलब इसका मतलब क्या हो कि उसके पीता तूक हर मतलब यद्ट सन सन गॉड के पास्ट तूक का मतलब या टेक तू industry को कहीं पे ले जाना अभी फे "-ति कूझ आ, जैसे, राज़ति दूक हर मतलब धा, उससे सन गॉड के पास उसे ले गया और वहाँ पर जाके लड़की क्या बोलती है father he is too bright पिता जी ये तो बहुत ही चमकीला है and hot है I cannot marry him मैं इसे साधी नहीं कर सकता she said वहाँ पर बोली और किस तरह बोलती है with her hands covering her face from the bright light of the sun और किस तरह बोलती है मतलब अपने hand से cover करते हुए her face from the bright light मतलब जो चमकीला light था of the sun sun god का जो sun भगवान थे उनके जो bright lights आ रहे थे उनके उससे और इसके face पर पढ़ रहा था तो क्या कर रहे थी अपने hand से अपने face को ढखते हुए ये बात को बली then तब क्या होता है कि the sand took her to the lord of clouds तब क्या होता है कि जो sand थे उसे lord of clouds के पास ले गए जो बादल के जो लॉड थे उसके पास ले गए बट फिर वहाँ पर क्या बोलती है उनकी बेटी बट फादर his thunder and darkness scare me कि उसका जो thunder है उसका जो गरजना है और उसकी जो डारकनेस है जो अंधेरापन है स्केर में मुझे स्केर करता है मुझे डड़ाता है सी सेड वह बोलती है सीवरिंग एज सी स्पोक टू दस सेंट और क्या करती हुए बोलती है मतलब कापते हुए तो डड़ी वी टाइप में वह अपने पीता से ये बात को बोली मतलब जो पिता जी थे उनके और जो गल थी उनके पास से क्या होता है मतलब गुझरा ओ फादर दे माउस इस परफेक्ट तो क्या बोलती है पिता जी कि माउस ही ठीक है मेरे लिए परफेक्ट है मैं उससे साधी करूंगा सीषर्ड वह ऐसे बोली विद आइज स्पार्कलिंग विद जो आ है और किस तरह बोलती है मतलब जब बोली तो क्या था कि उसके आखों में स्पार्कलिंग था विद जो आ है मतलब खुशी से उसके आखों में चमक थी दा सैंट वाज डिलाइटेट था मतलब बहुत जारा डिलाइटेट था था खुश था सींग इस डॉटर हपी अपने बेटी को हापी देखकर मतलब स्टोरी तो यहीं पर कंपलीट होटा है तो इसमें हम क्या सिखें मुराल यहीं दिया गया है कि वी मस्ट चूज मतलब हमे आप नेगलेट करें और जो चीज आपको अच्छा लगे आप उसी को ही सलग करें तो इस स्टोरी से हम बस यहीं चोटा सा एक जो मुराल हुआ जिसने हम एक बच्चों को सीख दे रहा हूं तो तो तिल देन टेक केर और वीडियो बहुत बढ़ी हो चुके है तो मैंने चाह